नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand में भीषण गर्मी की वजह से 18 जून तक स्कूल बंद। Jharkhand में क्लास एक से आठ तक की कक्षाएं 17 जून तक बंद रहेंगी। वहीं क्लास नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल 15 जून से खुल जाएंगी। भीषण गर्मी और लू को देखते हुए Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने यह आदेश जारी किया है। बता दें, शिक्षा सचिव के रवि कुमार ने यह निर्देश जारी किया है। इससे पहले 12 जून से खुलने जा रहे स्कूलों को 14 जून तक बंद किया गया था। अब शिक्षा सचिव के रवि कुमार द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि 11 जून को जारी पत्र में संशोधित करते हुए अब प्रदेश में पड़ रही अत्यधिक गर्मी और लू को देखते हुए सभी प्रकार के सरकारी, गैर सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों में क्लास एक से आठवीं तक की कक्षाएं 17 जून तक बंद रहेंगी। वहीं 18 जून से स्कूल खुलेंगे। वहीं क्लास नौवीं से बारहवीं तक की कक्षाएं 15 जून से ही संचालित की जाएगी। शिक्षा सचिव ने यह भी कहा है कि अवकाश के दौरान हुई पढ़ाई के नुकसान की भरपाई के लिए अलग से आदेश जारी किया जाएगा। Ranchi विश्वविद्यालय की सेंट्रल लाइब्रेरी का छज्जा गिरने से रामगढ़ के छात्र की मौत। Ranchi यूनिवर्सिटी के सेंट्रल लाइब्रेरी का छज्जा गिरने से एक छात्र की मौत का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि छात्र सेंट्रल लाइब्रेरी में पढ़ाई करने आया था। बता दें, 14 जून को जब वह सेंट्रल लाइब्रेरी में साइकिल रखने के लिए खड़ा था तो अचानक से छज्जा गिर गया, जिसके कारण वह बुरी तरह से घायल हो गया। जिसके बाद आनन फानन में घटनास्थल पर एम्बुलेंस से छात्र को रिम्स ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इस घटना के बाद छात्रों ने सड़क जाम कर दिया है। बता दें कि मृतक छात्र की पहचान मंतोष बेदिया के रूप में हुई है। उसके पिता का नाम सहजनाथ बेदिया है। छात्र रामगढ़ जिले के भुरकुंडा का रहने वाला था। वह बीए की पढ़ाई कर रहा था। इस घटना के बाद Ranchi विश्वविद्यालय में शोक की लहर है। इधर सेंट्रल लाइब्रेरी गेट पर छात्र सड़क जाम कर विरोध कर रहे हैं। Jharkhand में 18 जून तक हीट वेव का अलर्ट। मौसम केंद्र Ranchi ने एक बार फिर राज्य में हीट वेव का अलर्ट जारी किया है। विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 14 जून को राज्य के दक्षिणी, उत्तर पूर्वी और उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं हीट वेव की स्थिति देखी जा सकती है। वहीं 15 से 17 जून तक राज्य के दक्षिणी और उत्तर पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं लू चलेगी, जबकि 18 जून को राज्य के दक्षिणी भागों में उष्ण लहर का कहर देखा जा सकता है। इस कारण लोगों को गर्मी से असहजता महसूस हो रही है। खासकर बच्चे और बुजुर्गों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ने की संभावना है। ऐसे में मौसम केंद्र Ranchi ने कुछ खास बातों का ध्यान रखने की बात सलाह दी है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं स्क्रूटनी के लिए आवेदन की अंतिम तिथि 21 जून। Jharkhand में दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट आने के बाद विद्यार्थियों के लिए स्क्रूटनी की प्रक्रिया जारी है। अगर आप भी अपने मार्क्स से संतुष्ट नहीं हैं तो आपको जल्द से जल्द स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर देना चाहिए, क्योंकि आवेदन की अंतिम तारीख 21 जून है। इसके बाद जैक आवेदन को स्वीकार नहीं करेगा। आयोग ने इस संबंध में पहले ही पत्र जारी कर चुका है। बता दें, स्क्रूटनी के लिए आवेदन करने वाले मैट्रिक के विद्यार्थियों को प्रति विषय चार सौ रुपये देना होगा, जबकि इंटर के छात्रों के लिए यह शुल्क सात सौ पचास रुपये है। हालांकि स्क्रूटनी के दौरान नंबर बढ़ने की संभावनाएं काफ़ी कम रहती है। Jharkhand बोर्ड ग्यारहवीं रिजल्ट में गड़बड़ी, दोबारा परिणाम जारी करने की मांग। 13 जून को जैक की ओर से जारी ग्यारहवीं की परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया। परिणाम जारी किए जाने के बाद गिरिडीह जिले के स्टूडेंट काफ़ी नाराज दिखे। यहाँ काफ़ी संख्या में छात्र छात्राओं को कम अंक प्राप्त हुआ है। इसमें कई ऐसे भी छात्र हैं जिन्होंने मैट्रिक की परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन कर टॉपरों में अपना स्थान बनाया है, लेकिन इंटर की ग्यारहवीं की परीक्षा में ऐसे बच्चों को भी मात्र 16 अंक देकर फेल कर दिया गया। बता दें, गिरिडीह कॉलेज और आरके महिला कॉलेज के करीब 70% छात्र छात्राएं ग्यारहवीं परीक्षा में फेल कर दिए गए। इसी के बाद आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के बैनर तले काफ़ी संख्या में छात्र छात्राएं रिजल्ट में सुधार करने की मांग को लेकर पपरवा टांड स्थित नए समाहरणालय पहुंचे और डीईओ कार्यालय का घेराव कर दिया। घेराव के दौरान उन्होंने जमकर नारेबाजी भी की है। धनबाद में दिन दहाड़े गोली मारकर ट्रांसपोर्टर की हत्या। धनबाद जिले में हत्या व मर्डर जैसे मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। ताजा मामला जिले के पथरडीह थाना क्षेत्र का है। बता दें, चास नाला साउथ कॉलोनी स्थित सेल काटा घर के निकट निजी कार्यालय में कोयला ट्रांसपोर्टर व बनिहारी पेट्रोल पंप के मालिक प्रवीण राय को अपराधियों ने गोली मारकर हत्या कर दी। गोली की आवाज़ सुनकर आसपास के दुकानदारों को जुटते देख अपराधियों ने भागने के क्रम में एक होटल संचालक राजकिशोर सिंह को भी गोली मारकर घायल कर दिया। आनन फानन में खून से लथपथ प्रवीण को चास नाला सीएचसी में भर्ती कराया गया है। गिरिडीह से लापता आठ माह के बच्चे का शव कुआं से बरामद। गिरिडीह जिले के नौडीहा ओपी क्षेत्र के सियाटांड से बीती रात से गायब आठ माह के मासूम बच्चे का शव बुधवार की दोपहर में बच्चे के घर से महज 300 मीटर की दूरी पर अवस्थित एक कुआं से बरामद किया गया। घटना की सूचना मिलने के बाद खोरी महुआ एसडीपीओ मुकेश कुमार महतो सदबल मौके पर पहुंचे और शव को कब्जे में लेकर थाना ले आई है। बताया जा रहा है कि सियाटांड निवासी सुलेखा कुमारी पति कुंदन कुमार के आठ माह का बच्चा शिवांग कुमार अपने परिजनों के साथ कल रात में छत पर सो रहा था। रात में अचानक बच्चा गायब हो गया। जब परिजनों ने काफ़ी खोजबीन करने पर बच्चा नहीं मिला तो देर रात को ही प्रशासन को सूचना दी थी। देवघर में किसानों का ई केवाईसी कराया जाएगा अपडेट। देवघर प्रखंड के सभी पंचायतों के पंचायत भवनों में शिविर लगाया जा रहा है, जहां लाभ से वंचित किसानों का ई केवाईसी अपडेट कराया जाएगा। साथ ही लैंड सीडिंग भी की जाएगी। बता दें, किसान मित्र अपने अपने क्षेत्र में जाकर वंचित किसानों को इसकी जानकारी देकर उन्हें लाभ पहुंचाने का काम कर सकते हैं। किसान मित्रों से आग्रह किया गया है कि किसानों को पंचायत भवन में पहुंचाए। दरअसल देवघर प्रखंड कार्यालय परिसर स्थित एटिक कार्यालय में मंगलवार को किसान मित्रों की समीक्षा बैठक हुई थी। इसकी अध्यक्षता प्रखंड तकनीकी प्रबंधक शशांक शेखर ने की है।
Ranchi पटना वंदे भारत में सफर के लिए किराया जारी। Ranchi पटना वंदे भारत एक्सप्रेस में सफर करने के लिए यात्रियों को एग्जीक्यूटिव क्लास के लिए सत्रह सौ साठ रुपये और चेयर कार के लिए आठ सौ नब्बे रुपये देने होंगे। इसमें कैटरिंग की राशि नहीं जोड़ी गई है। यात्री अपनी इच्छा के अनुसार खाने का ऑर्डर दे सकते हैं। इसके लिए यात्रियों को अतिरिक्त राशि का भुगतान करना होगा। ट्रेन में कुल आठ कोच हैं, वहीं प्रत्येक कोच में अठहत्तर अठहत्तर सीटें हैं। ट्रेन परिचालन को लेकर किसी तिथि की घोषणा नहीं हुई है। संभावना जताई जा रही है कि जून माह के अंतिम सप्ताह में या जुलाई में इसका परिचालन हो सकता है। देवघर में गरजी वसुंधरा, पीएम मोदी 2024 में लगाएंगे हैट्रिक। भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री राजस्थान सरकार वसुंधरा राजे देवघर पहुंची है। बुधवार को देवघर में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नौ साल के सुशासन पर कई बातें कही। विकास और गरीब कल्याण की चर्चा करते वक्त सिंधिया ने कहा कि मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी जी का 22 वर्ष का कार्यकाल भारतीय जनता पार्टी के इतिहास में गौरवपूर्ण उपलब्धि है। वह जनहित में किए अपने कार्यों के कारण वैश्विक पटल पर चर्चा में आए। दुनिया कह रही है कि हिंदुस्तान में अच्छा काम हो रहा है। आज ग्लोबल लीडर के रूप में पीएम की मजबूत पहचान बनी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 2024 में हैट्रिक लगाने से कोई नहीं रोक सकता। मोबाइल पर एनी डेस्क डाउनलोड करा साइबर अपराधियों ने उड़ाए सात लाख रुपए। बैंक के कस्टमर केयर प्रतिनिधि बनकर मोबाइल पर एनी डेस्क ऐप डाउनलोड करा खाते में सेंध लगाने के मामले में सीआईडी की साइबर अपराध थाने की पुलिस ने dumka जिले के तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इन लोगों पर Ranchi के पंडरा थाना क्षेत्र के लक्ष्मी नगर कुसुम भवन निवासी चौहत्तर वर्षीय रामधनी साहू के खाते से छः लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ संतानवे रुपये के अवैध हस्तांतरण का आरोप है। रामधनी साहू ने साइबर अपराध थाने में इसी वर्ष 10 जनवरी को प्राथमिकी दर्ज कराई थी। गढ़वा में धर्मांतरण की कोशिश कराते धराए बारह लोग। Jharkhand के गढ़वा में धर्मांतरण का प्रयास कर रहे एक दर्जन लोगों को ग्रामीणों ने पकड़ा और पुलिस के हवाले कर दिया है। पुलिस ने इनके पास से 20 पेटी धार्मिक किताब बरामद की है। मिली आरंभिक जानकारी के मुताबिक गिरफ्तार किए गए लोग ग्रामीणों का ईसाई धर्म में कन्वर्जन का प्रयास कर रहे थे। हिरासत में लिए गए महिला और पुरुष दोनों शामिल हैं। बताया जा रहा है कि यह महिला और पुरुष आश्रय गृह में रहकर धर्मांतरण के काम में लगे थे। कहा जा रहा है कि जब ग्रामीणों ने विरोध किया तो कुछ लोग भाग निकले। पुलिस उनकी तलाश में लगी हुई है। बता दें, ईसाई धर्म में ग्रामीणों के कन्वर्जन का यह पूरा मामला गढ़वा जिले के टंडवा थाना क्षेत्र का है। टंडवा में ग्रामीणों ने बुधवार को कुछ लोगों को पकड़ा तो मामला का खुलासा हुआ है। धन्यवाद।